नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Chitrakala classes में। दोस्तों, आज हम आप लोगों के लिए एक से लेकर के 125 प्रश्न हल कराने वाले हैं। तो यह हमारे वीडियो का नेक्स्ट पार्ट है। इससे पहले हम आपको दो सेट हल करा चुके हैं, ठीक है। और यह आपका तीसरा सेट है। इसमें टोटल आपको एक सौ लेके 125 प्रश्न रहेंगे। तो आप हमारे इस वीडियो को ज़रूर देखें। यह वीडियो हम आपको तीन से चार पार्ट में बना करके देंगे, ठीक है। और यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ऑन करें ताकि कोई भी नोटिफिकेशन आपको मिले। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का प्रश्न। प्रश्न नंबर एक है, आधुनिक कलाकार तैयब मेहता की पेंटिंग ब्लू सुदबी की लंदन में हुई नीलामी में कितने राशि में बिकी? ठीक है, तो तैयब मेहता की पेंटिंग है ब्लू, वह कितने में बिका था सुदबी की लंदन की नीलामी में? तो ऑप्शन देख लीजिए, दस करोड़ में, ग्यारह करोड़ में, पाँच दशमलव दो करोड़ में और तेईस करोड़ में। तो यदि आपको पता है तो आप भी हमारे साथ कमेंट करते हुए चलें। तो चलिए इसका राइट आंसर आपको बता रहे हैं ग्यारह करोड़, ठीक है। तो तैयब मेहता की ब्लू पेंटिंग थी वह सुदबी की लंदन के सुदबी में जो है ग्यारह करोड़ में, ठीक है, बिकी थी। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, संयोजन का सिद्धांत नहीं है। तो ऑप्शन देखिए, संतुलन, वर्ण, सामंजस्य, लय। तो इसमें से संयोजन का सिद्धांत क्या नहीं है? कमेंट करें आप लोग। चलिए इसका राइट आंसर है आपका बी, वर्ण, ठीक है। संयोजन का सिद्धांत जो है वर्ण नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट है, बाघ गुफाओं के चित्र किस शताब्दी के हैं? तो ऑप्शन देखिए, पहली, छठी, नौवीं और दसवीं। तो बाघ गुफा के चित्र किस शताब्दी के हैं? तो चलिए इसका राइट आंसर होगा आपका बी, छठवीं शताब्दी के है, ठीक है। बाघ गुफा के जो चित्र हैं वह छठवीं शताब्दी के हैं। और आप कमेंट करके फर्स्ट से बताइए कि बाघ गुफा का खोज कब हुआ था और किसने किया था। तो बाघ गुफा का जो खोज है वो आपका अट्ठारह सौ अट्ठारह ईस्वी में हुआ था। किसने किया था? तो लेफ्टिनेंट डेंजरफील्ड ने किया था, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से कौन प्रिंट मेकर नहीं है? तो ऑप्शन देखिए, Rembrandt, William Blake, Pablo Picasso, Theodore Gericault. तो इसमें से प्रिंट मेकर कौन नहीं है? तो थियोडोर जेरिकॉल वह प्रिंट मेकर नहीं है। इसका राइट आंसर होगा आपका डी। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, रे रेखाम प्रशंसत्याचार्य वर्तना च विलक्षण किस ग्रंथ में उल्लिखित है? तो ऑप्शन देखिए, कामसूत्र में, मानसोल्लास में, चित्रसूत्र में और चित्र लक्षण में। तो यह आपका श्लोक किसमें उल्लिखित है?
चलिए इसका राइट आंसर है सी, चित्र सूत्र में यह हमें श्लोक देखने को मिलेगा। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न देखिए, प्रसिद्ध समकालीन पेंटर अर्पिता सिंह किस चित्रकार की पत्नी है? तो अर्पिता सिंह किस चित्रकार की पत्नी है? ऑप्शन देखिए, परमजीत सिंह, रविशंकर रावल, जैनवल आबेदीन, महेंद्र पांड्या। तो इसका राइट आंसर होगा आपका ए, परमजीत सिंह। ठीक है, तो अर्पिता सिंह जो है परमजीत सिंह की पत्नी है। ठीक है, नेक्स्ट है, नर्तकी आम्रपाली का चित्र किसने बनाया? तो ऑप्शन देखिए, नंदलाल बोस, अमृता शेरगिल, एम एफ हुसैन, प्रमोद कुमार चटर्जी। तो आम्रपाली का चित्रण किसने बनाया है? इसका राइट आंसर है डी, प्रमोद कुमार चटर्जी। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न देखिए, मलार कलाकार किसके लिए जाने जाते हैं? वुड कार्विंग के लिए, टेराकोटा के लिए, मेटल कास्टिंग के लिए, आयरन वर्क के लिए। तो जो मलार कलाकार होते हैं वह मेटल कास्टिंग के लिए जाने जाते हैं। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, हाई रेनेसा का वह कलाकार जिसे वंडर ऑफ द एज कहा जाता है, तो इसमें से कौन सा कलाकार है? Raphael, Michelangelo, Leonardo da Vinci, Fra Angelico. तो इसका राइट आंसर है सी। ठीक है, हाई रेनेसा का जो कलाकार है वंडर ऑफ द एज की उपाधि से सम्मानित किया गया था, उसका नाम है लियोनार्डो दा विंची। ठीक है, और इनका जन्म कब हुआ था? चौदह सौ बावन ईस्वी में। ठीक है, नेक्स्ट है, सेन नदी के किनारे युवतियाँ के चित्रकार है कुर्बे, सेजान, माने देगा। सेन नदी के किनारे युवतियाँ किस कलाकार की कृति है? तो यह आपका कुर्बे का है। ठीक है, तो राइट आंसर होगा आपका ए। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, फावाद कला की प्रथम प्रदर्शनी कब हुई? तो 1901 में, 1903 में, 1905 में, 1907 ईस्वी में। तो फावाद कला की प्रथम प्रदर्शनी कब हुआ था? तो इसका राइट आंसर होगा आपका सी, 1905 ईस्वी में हुआ था। ठीक है, फावाद को और किस नामों से जाना जाता है आप हमें कमेंट करके बताइएगा। नेक्स्ट है, प्रज्ञा परमिता के रचनाकार हैं। ऑप्शन देखिए, नागार्जुन, पाणिनि, गुणाढ्य और वसुमित्र। तो प्रज्ञा परमिता के रचनाकार कौन हैं इसमें से?
तो इसका राइट आंसर होगा आपका ए, नागा अर्जुन, ठीक है। नागा अर्जुन जो है प्रज्ञा परमिता के रचनाकार हैं, ठीक है। और बुक से रिलेटेड जो है बहुत ही एक दो क्वेश्चन पूछ लिया जाता है आपके एग्जाम में, तो आप उसे ज़रूर याद कर लीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, फाह्यान किसके समय भारत आया था? चंद्रगुप्त मौर्य, चंद्रगुप्त विक्रमादित्य, हर्षवर्धन, मोहम्मद तुगलक। तो फाह्यान किसके समय भारत आया था? तो फाह्यान जो है वह चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के समय भारत आया था। तो राइट आंसर होगा आपका बी। और हर्षवर्धन के समय कौन आया था? वेन सांग, ठीक है। हर्षवर्धन के समय वेनसांग आया था और चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के समय फाह्यान भारत आया था। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से घनवाद से प्रभावित कलाकार कौन हैं? तो ऑप्शन देखिए, जॉर्ज किट, एम एफ हुसैन, साबावाला और इनमें से सभी। तो घनवाद से प्रभावित कलाकार कौन हैं? इसका राइट आंसर होगा आपका डी, ये सभी कलाकार जो है घनवाद से प्रभावित है, ठीक है। जॉर्ज किट और एम एफ हुसैन और साबावाला, इन सभी के चित्रों में आपको ज्योमेट्रिकल स्टाइल में वर्क दिखेंगे, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, गगनेंद्र नाथ टैगोर का जन्म कब हुआ था? 1867 ईस्वी में, 1876 और 1967 और 1875 में। तो गगनेंद्र नाथ टैगोर का जन्म कब हुआ? कमेंट करें आप लोग। तो गगनेंद्र नाथ टैगोर का जन्म जो है आपका 1867 ईस्वी में हुआ था, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, अमृता शेरगिल ने कला की शिक्षा कहाँ से पाई? Delhi, Paris, Munich, Sao Paulo. तो कला की शिक्षा अमृता शेरगिल कहाँ से पाई? इसका राइट आंसर होगा आपका बी, पेरिस से, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, आधुनिक राष्ट्रीय कला संग्रहालय की स्थापना कब हुआ? तो आप हमें कमेंट करके बताइएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन शिल्पी चक्र की स्थापना के समय मौजूद नहीं था? कंवल कृष्ण, के एस कुलकर्णी, प्राणनाथ मांगो, जगमोहन चोपड़ा। तो इसमें से कौन कलाकार था जो दिल्ली शिल्पी चक्र की स्थापना के समय नहीं था? जगमोहन चोपड़ा, ठीक है। राइट आंसर होगा आपका डी। नेक्स्ट देखिए, पैक के उस सदस्य का नाम बताइए जो पेरिस में जाकर बस गया। सूजा, रजा, बाकरे और गांडे।
तो इसका राइट आंसर होगा आपका सी, रजा, ठीक है। रजा जो है पैक ग्रुप का सदस्य, यह पेरिस में जाकर के बस गया था, ठीक है। और पैक ग्रुप के अंदर जो है बाकरे है, यह मूर्तिकार था, ठीक है। नेक्स्ट है, अभिव्यंजनावाद चित्रों का माध्यम होता है तैल, जलरंग, टेम्परा, कोई नहीं। तो इसमें से कोई नहीं होगा, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, फावाद कला की प्रथम प्रदर्शनी कब हुई? सॉरी रुक जाइए एक मिनट, फिर वही प्रश्न आ गया है। नेक्स्ट है, मिस्टर ग्रिफिथ आचार्य रहे बड़ौदा स्कूल के, sir J J school of art, Calcutta school के, मद्रास स्कूल से। तो ग्रिफिथ्स महोदय कहाँ से संबंधित थे? कमेंट करें आप लोग। तो इसका राइट आंसर होगा आपका B, sir J J school of art के यह आचार्य थे, ठीक है। नेक्स्ट है, राजहंस नामक रविंद्रनाथ टैगोर का चित्र स्याही द्वारा किस धरातल पर अंकित किया गया? तो ऑप्शन देखिए, कागज पर, कार्डबोर्ड पर, कपड़े पर, काष्ठ पर। इसका राइट आंसर होगा आपका ए, कागज पर, ठीक है। राजहंस नामक चित्र है रविन्द्रनाथ टैगोर का, इसे स्याही के माध्यम से कागज पर चित्रित किया गया, ठीक है। नेक्स्ट है, इन बिटवीनिंग एनिमेशन में मोशन के भ्रम को उत्पन्न करने में सहायक होता है, वे किसके मध्य में अंकन है? इन बिटवीनिंग, ठीक है। इसका राइट आंसर होगा डी, की फ्रेम, ठीक है। इसका राइट आंसर होगा डी, की फ्रेम। नेक्स्ट है, पल्लव वंश के राजा महेंद्र वर्मा द्वारा निर्मित सित्तनवासल गुफा किस धर्म से संबंधित है? बौद्ध, जैन, शैव, ब्राह्मण। तो सित्तनवासल गुफा आपका जैन धर्म से संबंधित है, इसका राइट आंसर होगा आपका बी। नेक्स्ट है, बाघ गुफाओं का चित्रण किस धर्म पर आधारित है? बौद्ध धर्म, जैन धर्म, शैव धर्म, ब्राह्मण धर्म। तो इसका राइट आंसर होगा आपका ए, बौद्ध धर्म से संबंधित है। नेक्स्ट देखिए, कलकत्ता आर्ट स्कूल में पाश्चात्य शैली के स्थान पर भारतीय शैली से अध्ययन करने की व्यवस्था किसने की? पर्सी ब्राउन ने, ईवी हैवेल ने, अवनींद्रनाथ ठाकुर ने, रविन्द्रनाथ ठाकुर ने। तो किसने किया था?
तो इसका राइट आंसर होगा आपका B E V Havell. Next question देखिए, कागज पर तैल रंग से चित्रित हंगेरियन जिप्सी बालक चित्र निरूपित है, देवयानी कृष्ण ने किया था, एल वी पलसीकर ने किया था, क्षितिनाथ मजुमदार ने किया था, अमृता शेरगिल ने किया था। तो हंगेरियन जिप्सी बालक किसने चित्रित किया? तो इसका राइट आंसर होगा आपका डी अमृता शेरगिल। नेक्स्ट देखिए, कृष्ण रेड्डी कहाँ से संबंधित हैं? ऑप्शन देखिए, दिल्ली, हैदराबाद, मुंबई, चेन्नई। कृष्ण रेड्डी कहाँ से संबंधित हैं? तो यह चेन्नई से संबंधित हैं। नेक्स्ट है, बाघ गुफाओं का पता लेफ्टिनेंट डेंजरफील्ड ने कब लगाया? तो यह आप लोगों के लिए प्रश्न है, आप हमें कमेंट करके बताइएगा। और इससे पहले यदि आपने इस वीडियो को ध्यान से देखा है तो उसमें हम आपको बता चुके हैं कि बाघ गुफा का खोज कब हुआ था और किसने किया था। ठीक है, तो आप हमें दो प्रश्न बताइएगा, बाघ गुफाओं का जो पता लेफ्टिनेंट डेंजरफील्ड ने किया है वह कब किया है और बाघ गुफा में कितने गुफा हैं। तो आपके ये टोटल एक से तीस प्रश्न कंप्लीट हो गए और वीडियो को शेयर करते चलें। धन्यवाद।